खबर मद्पिदेश के रीवा जिले से है जहां जने थाना छेट के रहने वाले दो परिवारों के बीच इन दिनों एक भैस को लेकर विवाद चल रहा है जिसके तरह एक पच्छ से लल्लू आदिवासी नाम के सक्स ने थाना छेट के पुटोधा गाउं के रहने वाले दल बहादुर सिंग के नाम जबरन अपनी भैस को बांधने की थाने में शिकायत दर्श कराई थी जिसके बाद पुलिस के दौरा विवाद को सांथ कराने के लिए भैस को थाने में लाकर लोकप के बाहर बांध लिया गया और तकरीबन चार दिन तक भैस थाने में ही रही मगर जब विवास सांत नहीं हुआ तो पुलिस ने साच्छों के आधार पर दल बहादुर सिंग को भैस वापस कर दे फिलहाल मामले पर शिकायत करता ने किसी भी प्रकार की आपत्ती नहीं दर्श कराई दरसल जिले के जने थाना छेत के सोहराब गाओं के रहने वाले लल्लू आदिवासी की भैस एक साल पहले अचानक गायब हो गई जिस पर लल्लू आदिवासी के दोरह लंबे समय तक भैस की खोश की गई मगर उसकी भैस उसे वापस नहीं मिल सकी फिर साल भर बाद उसके किसी पहचान वाले ने उसी की तरह के भैस को पुटोधा गाओं के रहने वाले दल बहादूर सिंग के घर में होने की जानकारी दी जिस पर लल्लू आदिवासी ने अपनी भैस को वापस पाने के लिए थाने में शिकायत दर्श कराई और मामले की गनभीरता को देखते हुए पुलिस की टीम ने भैस को दल बहादूर सिंग के घर से उठा कर थाने में ला लिया तथा चार दिनों तक वे भैस थाने में लोकप के बाहर बंदी रही परन्तु जब मामले पर कोई निसकर्स नहीं निकला तो पुना पुलिस ने दल बहादूर सिंग को भैस वापस कर दिया पताया जा रहा है कि सिकायत के बाद लल्लू आदिवासी मामले पर पूरे बयान को लेकर दोबारा थाने नहीं पहुचे जिसकी वज़े से पुलिस ने दल बहादूर सिंग के दोरा प्रस्तुत किये गए साच्छों के आधार पर दोबारा उन्हें भैस लोटा दी पुलिस की माने तो दल बहादूर सिंग के दोरा अपनी भैस की एक वर्स पूर्विखिची गई तस्वीर को दिखाया गया इसके अलावा आने कई साच्छ प्रस्तुत किये गए जिसके आधार पर पुलिस इस निसकर पर पहुची कि उन्हें भैस वापस कर देनी चाहिए हम थाने आए हम का दभरोगा साहिब बुलाइं टभरोगा साहिब नहीं आहीं आई इस्टियोपी साहिब आए हम का लोग सेङनल थane को बड़ाएं, कि थीखित हैं हम है टु कि फ्रियोफी साहिब चले को फ़ोगे तनार्व के घर घया का हिस झाले के छाये गष्टै के इतने सुन्दर सुन्दर गिहने लाए दुनहन के रूप में चार्चांद लगाए प्यार के रिष्टे को और कहरा बनाए समदड़िया आभुषण का चादु है चाये समदड़िया आभुषण समदड़िया आभुषण समदड़िया आभुषण